दो। चलो एक छोटी सी बात से चालू करते हैं हम लोग। मार्केट क्या होता है, और ये नोट्स अभी आपको मैं भेज भी दूंगा। मार्केट किसको बोलते हैं? चलो आप बताओ बेटा, मार्केट क्या होता है, मार्केट किसे कहा जाता है? What is a market? Market क्या होता है बताओ? मार्केट किसको बोलते हैं, कोई बता सकता है मुझे? मार्केट किसको बोलते हैं? अनम्यूट करके बताओ, क्या आपको पता है मार्केट क्या होता है? चलो मैं बताता हूं, सुनो ध्यान से। मार्केट का मतलब बेटा एक प्लेस होता है, a place where buyer and seller meet. दो लोग मिलते हैं, कौन कौन मिलते हैं? Buyer and seller for purchase of goods and service for price. Price माने पैसा। देखो बहुत सिंपल सी बात है, क्या होता है मार्केट? तो आपसे कोई भी पूछे मार्केट क्या है तो क्या बोलोगे? सर एक ऐसी प्लेस जहां पे दो लोग मिल रहे हैं, एक है बायर, दूसरा है सेलर। क्यों मिल रहे हैं? ताकि वो क्या कर सके, गुड्स या सर्विस परचेस करे और उसके बदले पैसा दे सके। हैंड रेस करो, मार्केट वर्ड का मतलब समझ आया कि नहीं है? मार्केट वर्ड का मतलब समझ आया कि अब आप बोल रहे हो आ गया। अब आपको जैसे क्वेश्चन आता है कि मार्केट कैसे बनता है, मार्केट के लिए जरूरी बातें क्या है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? सबसे पहले एरिया की बात करते हैं। तो आप एक बात याद रखिए, area is a contact point of buyer and seller. जहां बायर एंड सेलर मिल जाए वही एरिया बन जाता है, वही मार्केट हो जाता है। ठीक है, there is no specified area for market, there is no specified area for market. बेटा आप मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनो, मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं, मैं आपको आज मार्केट के बारे में पढ़ाने वाला हूं और मार्केट में कंपटीशंस कैसे हो सकते हैं। मार्केट का मतलब वो प्लेस होता है जहां बायर और सेलर मिलकर गुड्स और सर्विस खरीदते हैं और उसके बदले पैसे दिए जाते हैं। तो मार्केट के लिए सबसे जरूरी चीज है क्या, एक कॉन्टैक्ट पॉइंट होना चाहिए जहां पर लोग मिले, उस कॉन्टैक्ट पॉइंट को एरिया बोलते हैं। कभी भी मार्केट का कोई स्पेसिफाइड एरिया नहीं होता। रोड पे भी सेलर्स बैठ जाते हैं, बायर खरीदना चालू कर देते हैं, रोड भी एक मार्केट बन जाती है। लगता है कहीं देखना रायपुर में जगहों पर रोड पे ही लाइन से बैठ जाते हैं सेलर्स और खरीदार भी आ जाते हैं। तो एरिया कोई स्पेसिफाइड नहीं होता है, एक कॉन्टैक्ट पॉइंट है जहां पर बायर और सेलर मिल जाए। दूसरा चीज मार्केट के लिए जो सबसे जरूरी चीज होती है बेटा, वो होता है बायर एंड सेलर का होना।
Buyer and seller should, buyer and seller should be in contact with each other. बहुत ध्यान से चैप्टर को सुन लो, समझ लो। मार्केट में बायर और सेलर दोनों का ही होना बहुत जरूरी है। अगर मान लो बायर ही बायर है, खरीदार है, बेचने वाला नहीं है, तो कैसे सामान बिकेगा? और अगर मान लो सेलर ही सेलर है, बायर नहीं है, तो भी मार्केट नहीं चल पाएगा। तो मार्केट के लिए कॉन्टैक्ट पॉइंट होना चाहिए, मतलब एरिया होना चाहिए जहां पर बायर और सेलर मिले तब मार्केट बनेगा। दूसरा, बायर एंड सेलर का एक दूसरे से कॉन्टैक्ट में होना जरूरी है। तीसरी चीज जो जरूरी है वो ये है कि for existence of market, market के होने के लिए, और इसी नोट्स को बस पढ़ना, इसके अलावा कुछ मत पढ़ना। For existence of market there must be a commodity, must be a commodity. Market के लिए बहुत जरूरी है कि सामान होना बहुत जरूरी है वहां पर। एग्जाम्पल के तौर पे अगर वेजिटेबल मार्केट है तो वेजिटेबल मार्केट जो है वो वेजिटेबल मार्केट तब कहलाएगा जब वहां वेजिटेबल्स या सब्जियां होंगी। वैसे अगर ज्वेलरी मार्केट है तो वहां ज्वेलरीज का होना बहुत जरूरी है। लास्ट थिंग जो कोई भी जगह को मार्केट बनाती है वो है there must be existence of competition. Market में कंपटीशन होना चाहिए, बिना कंपटीशन के मार्केट मार्केट नहीं होता। तो किसी जगह को मार्केट बनाने के लिए चार चीजें चाहिए, एरिया चाहिए, बायर एंड सेलर होने चाहिए, कमोडिटी या सामान होना चाहिए और वहां पर कंपटीशन होना चाहिए। चार चीजें होनी चाहिए। यही वाला नोट्स आपको मैं भेज भी दूंगा। आप ईमानदारी से हैंड रेस करके बताइए आपको ये समझ आया कि नहीं आया मार्केट का मतलब और मार्केट के एसेंशियल कंस्टिट्यूएंट। सभी लोग बोल रहे हो आ गया, तो मैं मान के चलता हूं कि आ गया है। मार्केट एक प्लेस है जहां बायर सेलर मिलेंगे, पैसे के बदले गुड्स एंड सर्विस की परचेज एंड सेल होगी। मार्केट के लिए जरूरी बातें क्या है? एक एरिया का होना जरूरी है, बायर और सेलर मिले, बायर सेलर का होना जरूरी है, कमोडिटी या सामान का होना जरूरी है और कंपटीशन का होना जरूरी है। इतनी चीजें मार्केट बनाती हैं। अब मार्केट में स्ट्रक्चर कैसा होता है आपको यह सीखना है, और आप इसको दूसरे शब्दों में बोल सकते हो form of market competition. Market में आपने पढ़ा है कंपटीशन होना चाहिए, तो कंपटीशन कैसे कैसे होते हैं मार्केट में आपको यह पता होना चाहिए। बेटा आप ध्यान रखो मार्केट में दो ही तरह के कंपटीशन होते हैं, या तो कंपटीशन परफेक्ट होता है या तो इम्परफेक्ट होता है। दो तरह के कंपटीशन मार्केट में होते हैं। मैं जो शब्द लिख रहा हूं मेरे शब्दों पे थोड़ा गौर करना और ध्यान रखना।
परफेक्ट कंपटीशन असल जीवन में नहीं होता, ये इमेजिनरी होता है। Nobody is perfect in this world, even the competition is also not perfect. Perfect competition imaginary situation है, ये असल जीवन में नहीं मिल पाती है। Imperfect competition real life situation है, ये मार्केट्स में होता है। आप ये याद रखना, इम्परफेक्ट कंपटीशन नॉर्मली मार्केट में तीन तरह के होते हैं। एक होता है मोनोपोली, बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनो, एक होता है मोनोपोलिस्टिक और एक होता है ओलिगोपोली। तो अब देखिए मार्केट अगर है तो कंपटीशन होगा, तो मेनली दो तरह के कंपटीशन होते हैं, परफेक्ट कंपटीशन और इम्परफेक्ट कंपटीशन। मतलब अच्छे से समझाऊँगा, ध्यान से समझना। परफेक्ट कंपटीशन पहले तो समझ लो इमेजिनरी, असल जीवन में नहीं मिलता। इम्परफेक्ट कंपटीशन वो है जो रियल लाइफ सिचुएशन में है। तो ये तीन तरह से, या तो मोनोपोली या मोनोपोलिस्टिक या ओलिगोपोली। स्पेलिंग क्लियर नहीं दिख रही होगी तो ओलिगोपोली के फिर लिख दे रहा हूं। ओलिगोपोली की स्पेलिंग है O L I G O, O, O L I G O P O L Y, oligopoly. Hand raise करो, पहले आपको ये विजिबल है कि नहीं और समझ आ रहा है कि नहीं। दो तरह के कंपटीशन कौन कौन से, परफेक्ट और इम्परफेक्ट। इम्परफेक्ट कंपटीशन के तीन टाइप है, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक और ओलिगोपोली। इसको दिमाग में बिठाना पड़ेगा अपने को। अब समझना, मैं आपको परफेक्ट कंपटीशन क्या है बता रहा हूं। हम यहाँ पे ब्रैकेट में हमेशा अपने याद रखने के लिए लिख देंगे इमेजिनरी सिचुएशन। आपको एक एग्जांपल से बता देता हूं ये क्या होता है परफेक्ट कंपटीशन। परफेक्ट कंपटीशन एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ मार्केट में बहुत सारे सेलर्स हैं और मार्केट में बहुत सारे बायर्स हैं। ना सेलर कम है ना बायर कम है, दोनों ही बहुत ज्यादा है। एक ही तरह का सामान बिक रहा है जिसको होमोजेनस बोलते हैं। होमोजेनस मतलब सेम, जितने सेलर है केवल एक ही सामान बेच रहे हैं और वो भी सेम प्राइस पर। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप सारे जो भी हो, सारे सेलर्स हो, आप लोग मैंगो बेचते हो, आम बेचते हो। हमारे ऐसे बहुत सारे बायर्स आप क्या खरीदने आते हैं, प्राइस भी आपका सेम है, सब सौ रुपए किलो बेच रहे हो, आप सौ रुपए किलो सभी लोग बेच रहे हो। तो ये परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन है जहाँ पर बहुत सारे सेलर हैं बायर भी बहुत सारे हैं, केवल एक ही सामान बिकता है लाइक मैंगो, और सब लोग सौ रुपए किलो सामान बेच रहे हैं। इसे परफेक्ट कंपटीशन की सिचुएशन बोला जाता है। अब हम इसको इमेजिनरी क्यों बोल रहे हैं समझना, क्योंकि देखो मार्केट ऐसे चलता है, कभी सेलर ज्यादा हो जाते हैं, कभी बायर ज्यादा हो जाते हैं, मतलब कभी सप्लाई ज्यादा हो जाती है, कभी डिमांड ज्यादा हो जाती है। सिमिलरली मार्केट में आप जानते हो अलग अलग तरह के सामान बिकते हैं, और यदि एक तरह का सामान भी बिक रहा है तो इंसान कम से कम प्राइस तो अलग अलग चार्ज करेगा ही करेगा ना, इसलिए इसको इमेजिनरी बोला जाता है। बेटा आपको नहीं समझ आया तो फिर बोल रहा हूं, मैनी सेलर्स, बेचने वाले बहुत सारे, खरीदने वाले भी बहुत सारे, मैनी बायर्स, खरीदार भी बहुत से, एक ही प्रोडक्ट सब बेच रहे हैं, सेम प्रोडक्ट, और ये बोलते हैं कि भैया हम सब बहुत अच्छे रिलेशन में एक दूसरे से, तो हम प्राइस भी एक ही चार्ज करते हैं। किसी भी दुकान में जाओ आपको एक ही रेट मिलेगा। असल जीवन में ऐसी सिचुएशन आपको नहीं मिलती है, ठीक है। तो इसे परफेक्ट कंपटीशन बोला जाता है। कितने लोगों को परफेक्ट कंपटीशन समझ आ गया ये बताओ, कितने लोग को परफेक्ट कंपटीशन समझ आ गया? और जिसको नहीं आया मेरे को चैट में बताए कि सर नहीं आया तो मैं रिपीट कर दूं। जिसको नहीं आया मेरे को चैट में बता दे कि नहीं आया तो मैं रिपीट कर देता हूं। तो यार ये एक इमेजिनरी सिचुएशन है, असल जीवन में नहीं होती। ऐसा कभी नहीं होता कि बहुत सारे सेलर हो, बहुत सारे बायर हो, एक ही सामान बेच रहा है, रेट भी नहीं बदल रहा है, भाई कंपटीशन फिर किस बात का। तो इसको इमेजिनरी सिचुएशन माना जाता है। चलो एग्जाम्पल मिटाता हूं और ये आपको बराबर में लिख के देता हूं, ऐसे ही पढ़ना नोट्स को, और एग्जाम में अभी आएगा तो ऐसे यूनिट टेस्ट में करके आना। मिटा रहा हूं, बहुत अच्छे से मेरे नोट्स दिए हुए पढ़ देना। पहली बात तो दिमाग में बिठाओ यार इमेजिनरी सिचुएशन है। अब इसकी मीनिंग अगर मैं लिखाऊं, लिख दूं तो ऐसा है कि a market situation where there are very large number of seller and buyer, बहुत सारे सेलर एंड बायर है, ठीक है, dealing in homogeneous product. Homogeneous मतलब क्या, आप बताओ क्या होता है homogeneous? Same product at fix price, सबका रेट भी क्या है, सेम है। इसलिए अपन बोलते हैं कि सर ये नहीं होता मार्केट में। अब ये ना ईशान सर से बेटा एक बार पूछ ले, राजी पूछ ले ऑन है कि ऑफ है। मेरे हिसाब से तो ऑनलाइन ही पेपर है मेरे हिसाब से, लेकिन फिर भी पूछ लो। मार्केट सिचुएशन यहाँ पे बहुत सारे सेलर बहुत सारे बायर हैं, एक ही तरह के प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं और प्राइस भी सेम है। तो इसके फीचर क्या क्या बने, तो फीचर नंबर वन बना वेरी लार्ज नंबर, बहुत सारे of seller and buyer. बहुत सारे सेलर हैं और बहुत सारे बायर हैं, किसी की कमी नहीं है, डिमांड की कमी है ना सप्लाई की कमी है। फाइनल अगले महीने मार्च में, और रिजल्ट भी मार्च में आ जाएगा, अप्रैल से CLASS 12 चालू, ठीक है। फीचर नंबर टू, सब एक ही तरह के प्रोडक्ट में डील करते हैं, होमोजेनस प्रोडक्ट। होमोजेनस मतलब सेम प्रोडक्ट, सब एक ही तरह का प्रोडक्ट बेचते हैं, ठीक है। Feature number three, freedom of entry and exit. कभी भी को आ, कोई भी आ सकता है और कोई भी जा सकता है। कोई नया अपना बिजनेस भी यहाँ सेट कर सकता है और जिसको हटना है वो हट भी सकता है, यहाँ आने जाने पर कोई रोक नहीं है। Then perfect knowledge, perfect knowledge बहुत ध्यान से सीखो, among and buyer and seller. Buyer जो सामान खरीदने आ रहा है उसको एकदम अच्छे से सामान के बारे में पता है और उसको पता है कि किस रेट पर खरीदना है, ठीक है। बहुत ध्यान से, ऑन की ऑफ यार, ये ईशान सर से ही पूछ। परफेक्ट कंपटीशन अभी तक समझ आया होगा, इमेजिनरी सिचुएशन है, बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर एक ही तरह का प्रोडक्ट बेच रहे हैं एक ही तरह के रेट पे। Feature, large number of buyer and seller है, एक ही प्रोडक्ट है, कोई भी आ सकता है कोई भी जा सकता है, सबको गुड्स का परफेक्ट नॉलेज है। Then absence of transportation cost, सब एक ही जगह पे एक चीज मिल जा रही है, लाने ले जाने का कोई खर्चा नहीं है, there is no transportation cost. Next, absence of selling cost, सब एक ही रेट पर बेच रहे हैं तो कोई अलग से कोई खर्चा नहीं जोड़ता है, सब एक ही प्राइस पे सामान बेचते हैं। आप हैंड रेस करो, आपको सारे फीचर समझ आए कि नहीं है? आप हैंड रेस करो, आपको सारे फीचर समझ आए कि नहीं, हाँ या ना? कोई ऐसा फीचर जो मेरे को दोबारा समझाना पड़े? एकदम आसान है, मेरे नोट्स को बस पढ़ना, बार बार बोल रहा हूँ। बहुत सारे बायर बहुत सारे सेलर सेम प्रोडक्ट बेचते हैं, आने जाने में कोई मनाही नहीं है, कोई भी आ सकता है कोई भी जा सकता है। सभी लोगों को जबरदस्त नॉलेज है सामान के बारे में, बायर को सेलर को। ट्रांसपोर्टेशन का कोई चार्ज ही नहीं है, सब प्राइस रेट फिक्स है। सेलिंग कॉस्ट कोई नहीं है अलग से, प्राइस फिक्स है। ये पूरा कंसेप्ट हो गया आपका परफेक्ट कंपटीशन का जो आपको जानना चाहिए। आपको मैंने परफेक्ट कंपटीशन करा दिया। अब बारी आती है इम्परफेक्ट कंपटीशन की। ऐसे तो चैप्टर बहुत बड़ा था क्योंकि आपको क्या करना होता था, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक, ओलिगोपोली सब पढ़ना होता था। लेकिन इस साल CBSE ने क्या किया है मैं आपको बता दूं, मोनोपोली के करिकुलम को CBSE ने डिलीट कर दिया है।
मोनोपोलिस्टिक के कंपटीशन को CBSE ने डिलीट कर दिया है, आपके करिकुलम से दोनों हटा दिया भैया CBSE ने, तो मैं क्यों कराऊं आपको जब हटा दिया है। तो अभी आपके पास इम्परफेक्ट कंपटीशन में जो पढ़ने के लिए बचा वो ओलिगोपोली बचा। आपको मैं मतलब समझा देता हूं ताकि आपके मन में डाउट ना रहे कि सर ने पढ़ाया नहीं, CBSE ने डिलीट किया इसलिए मैं नहीं पढ़ा रहा हूं। मोनोपोली मतलब होता है एक बंदा है, एक पर्सन है मार्केट में, उसी का फुल कंट्रोल है, उसके सामने कोई टिक नहीं सकता। ठीक है, जैसे मैं बोलता हूं कि कोचिंग में मेरा ही अकेले राज है, मेरे सामने कोई बिजनेस में नहीं टिक सकता, उसको तानाशाही या मोनोपोली बोलते हैं। मोनोपोलिस्टिक मतलब बहुत सारे सेलर है और वो कब्जा कर दिया मार्केट पे, वो मोनोपोलिस्टिक है। तो दोनों ही टॉपिक जो है ना बेटा आपके सिलेबस से डिलीट हो गए हैं। आपको मेरी बात समझ आ रही है तो हैंड रेस करो। मोनोपोली और मोनोपोलिस्टिक डिलीट हो गया CBSE के सिलेबस से अभी इस साल थर्टी परसेंट सिलेबस डिलीशन में। आपको सिर्फ पढ़ना ओलिगोपोली है तो मैं आपको ओलिगोपोली पढ़ा दे रहा हूं और ये नोट्स भेज दे रहा हूं, आप एकदम अच्छे से इसको कर लो। ठीक है, ये जो वर्ड है ना बेटा ओलिगोपोली, ये ग्रीक वर्ड से आया है, ये ग्रीक वर्ड से आया है दो शब्दों से। एक का नाम है ओलिगी, ओलिगी मतलब होता है फ्यू, कुछ, ठीक है, और दूसरा है पोलियन, P O L I E N, ये वन मार्क में आपसे पूछा जा सकता है। पोलियन मतलब होता है सेल। अब आप अगर बोलोगे ओलिगोपोली क्या है तो इसका मतलब होता है a situation in a market, situation in a market in which there are few firms, few firms which are selling the product. सुनना, मेरी बात को समझना। परफेक्ट कंपटीशन क्या था? बहुत सारे सेलर थे, बहुत सारे बायर थे, एक ही प्रकार का सामान सब फिक्स प्राइस पे बेच रहे थे, इमेजिनरी सिचुएशन। असली जीवन की सिचुएशन ओलिगोपोली है, ऐसी सिचुएशन जहां कुछ फर्म्स है, फ्यू फर्म्स, वो प्रोडक्ट बेच रही है और लोग खरीद रहे हैं। एग्जाम्पल देता हूं आपको एक प्रोडक्ट का मैं, कोल्ड ड्रिंक। आप बताओ कोल्ड ड्रिंक बेचने वाली कौन कौन सी कंपनीज है INDIA में? कोल्ड ड्रिंक बेचने वाली कौन कौन सी कंपनीज है INDIA में? वेरी गुड। और कौन कौन सी कंपनीज है जो कोल्ड ड्रिंक बेचती है INDIA में? फटाफट बोलो, मेरे को आंसर चाहिए आपसे। कोका कोला और पेप्सी और आप मेनली बोलोगे तो INDIA में जितने भी वैरायटी ऑफ कोल्ड ड्रिंक बिक रहे हैं, तीन बड़ी कंपनियाँ, एक का नाम है कोका कोला, एक का नाम है पेप्सी और एक है पार्ले जी। पार्ले का कौन सा है मैं आपको बता दूँ तो जो थम्स अप आप पीते हो, थम्स अप आप जो पीते हो वो पार्ले का है। तो हमारे देश में अगर कोल्ड ड्रिंक बिजनेस की अब रेड बुल तो अलग है रे, स्प्राइट कोका कोला का ब्रांड है, ठीक है। तो अब देखो कोल्ड ड्रिंक अगर मैं बोलता हूँ एक प्रोडक्ट है तो बड़े धाकड़ तीन बड़ी कंपनी है इसमें टिकी हुई है, बाकी किसी को घुसने ही नहीं देती, मालूम है। कोका कोला, पेप्सी ने मार्केट जमा के रख दिया है, तीसरा इनको कंपीट करता है पार्ले। तो देखो एक ऐसी सिचुएशन जहाँ कुछ ही बिजनेसमैन है जो इस प्रोडक्ट को मार्केट में सेल कर रहे हैं, उस सिचुएशन को ओलिगोपोली बोलते हैं। और आपको इसका एग्जांपल चाहिए तो सीमेंट ले लो। सीमेंट की कुछ ही बड़ी कंपनियाँ जैसे L and T, Larsen and Toubro, UltraTech, उसका छोटे मोटे चिल्लर को छोड़ दो, बड़ी कंपनियाँ यही है जो सीमेंट बेचती है। तो ये बेटा ऐसी सिचुएशन है ओलिगोपोली की कि जो प्रोडक्ट है वो कुछ ही लोग बेच रहे हैं, सारे नहीं बेच रहे हैं। आप बताओ आपको ओलिगोपोली, हाँ थम्स अप पार्ले का है, थम्स अप पार्ले का है। आपको ओलिगोपोली समझ आया कि नहीं आया ये बताओ, हाँ या ना? तो यहाँ पर बेटा याद रखना ये बड़ी कंपनियाँ किसी को नए को सेट नहीं होने देती। मैं बोलता हूँ जेके कोल्ड ड्रिंक निकालूँगा, भगा देंगे मेरे को मार्केट से। ओलिगोपोली की सिचुएशन ये कि कुछ लोगों का कब्जा है, कुछ मतलब दो या तीन या चार फर्म, ठीक है, इसे ओलिगोपोली बोला जाता है, याद रखना, भूलना मत, ठीक है। ओलिगोपोली के फीचर बता रहा हूँ, ध्यान से याद रखो। Feature number one, there are few firms, कुछ ही फर्म्स हैं जो सेल प्रोडक्ट सेल कर रही हैं, सेलिंग द प्रोडक्ट। एग्जाम्पल से तो आपको समझ आ गया होगा, दिक्कत नहीं गई होगी। दूसरी बात इंटरडिपेंडेंस है। इंटरडिपेंडेंस होने का मतलब यह है कि action of one firm affects the other, affects the other. Example अभी पेप्सी है और कोक है, कोर कंपटीटर है। पेप्सी भी बारह का, कोक भी बारह का। अगर पेप्सी ने रेट को गिरा के छह कर दिया, रेट को गिरा के छह रुपए कर दिया, तो कोक को भी किसी भी हाल में अपना रेट गिराना ही होगा, भले वो सात रुपए रख दे, आठ रुपए रख दे। तो ये इंटरडिपेंडेंट है, एक की एक्शन का असर दूसरे पे पड़ता है। हैंड रेस करो, ये पॉइंट समझ आया कि नहीं आया?
तीसरा इस मार्केट की खासियत यह है कि प्राइस रिजिडिटी होती है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है all firms fix their prices, similar price नहीं चार्ज करते, एक रुपए दो रुपए ऊपर नीचे चार्ज करते हैं। Fix their prices to avoid price war. देखना जितने भी प्रोडक्ट सिमिलर नेचर के होते हैं, जैसे बिस्किट, अगर एक बिस्किट पांच रुपए का है तो दूसरा चार रुपए छह रुपए का होता है। कोल्ड ड्रिंक अगर एक बारह का है तो दूसरा दस का होगा या तेरह रुपए का होगा। तो फंडा इनका ये कि बोलते हैं भैया एक दूसरे से झगड़ेंगे नहीं, एक प्राइस फिक्स कर देते हैं, थोड़ा ऊपर नीचे प्लस माइनस रहेगा। रिपीट करता हूं, देखो फीचर नंबर वन क्या बताया, कुछ फर्म्स हैं जो प्रोडक्ट सेल कर रही हैं, एक फर्म की एक्शन का असर दूसरे पे पड़ता है। यहाँ प्राइस फिक्स रखते हैं ताकि वॉर ना हो, एक दूसरे से झगड़ा ना हो। Then barrier on entry of new firm, जल्दी किसी नए बिजनेस को सेट नहीं होने देते। ये जो टिके हैं वो टिके हैं, नया नहीं आ सकता यहाँ पर। आज कोक और पेप्सी के सामने देखना किसी को टिकने नहीं देते मार्केट में। ये है तो यही है, इनके अलावा आपको कोई और नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखना। Then यहाँ प्रोडक्ट कैसा होता है, nature of product, nature of product. तो यहाँ पर आपको याद रखना आइदर होमोजेनस प्रोडक्ट मिल सकता है, मतलब सभी लोग एक तरह का प्रोडक्ट आपको बेच सकते हैं, या हेट्रोजेनस भी हो सकता है, अलग-अलग प्रोडक्ट भी बेच सकते हैं। हाँ बहुत अच्छा लगता है, मैं तो लगातार पीता हूँ स्टिंग, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। आइदर होमोजेनस प्रोडक्ट भी हो सकते हैं, हेट्रोजेनस हो सकते हैं, डिपेंड मार्केट कैसा है। देखना जैसे कोक है तो वो भी क्या है, कोल्ड ड्रिंक की वैरायटीज निकालता रहता है, पेप्सी है वो भी कोल्ड ड्रिंक की वैरायटी निकालती रहती है। तो यहाँ पे होमोजेनस प्रोडक्ट भी हो सकता है और हेट्रोजेनस भी हो सकता है। चलो फीचर पढ़ते हैं। ओलिगोपोली का मतलब क्या है, प्रोडक्ट को बनाने वाले कुछ ही बिजनेसमैन हैं या कुछ ही फर्म्स हैं। फीचर, कुछ फर्म्स है प्रोडक्ट को बेच रहे हैं, सब एक दूसरे पे जुड़े हुए हैं, एक की एक्शन का असर दूसरे पे पड़ेगा। पेप्सी ने रेट गिराया तो कोक भी गिराएगा। यहाँ प्राइस रिजिडिटी है, मतलब प्राइस फिक्स है भैया, ठीक। नए लोगों को टिकने नहीं देते, बैरियर और एंट्री ऑफ न्यू फर्म्स। और यहाँ प्रोडक्ट सिमिलर भी हो सकता है, होमोजेनस। होमोजेनस मतलब होता है सेम प्रोडक्ट भी बेच सकते हैं ये एक जैसा, जैसे ओरिजिनल पेप्सी और कोक का टेस्ट सेम होता है, एक जैसा आता है। या हेट्रोजेनस प्रोडक्ट डिफरेंट भी बेच सकते हैं।
अब लास्ट थिंग, डिफरेंस क्या आएगा अपना परफेक्ट कंपटीशन और ओलिगोपोली में क्या डिफरेंस है? सेलर, जैसे परफेक्ट कंपटीशन में बहुत सारे सेलर होते हैं, लेकिन ओलिगोपोली में कुछ बग बड़े सेलर होते हैं। परफेक्ट कंपटीशन में एक ही तरह का प्रोडक्ट बिकता है, होमोजेनस। ओलिगोपोली में होमोजेनस और हेट्रोजेनस दोनों बिकता है। परफेक्ट कंपटीशन में कोई भी आ सकता है, कोई भी जा सकता है, कोई भी नया बिजनेस सेट कर सकता है, लेकिन ओलिगोपोली में नए लोग को जल्दी घुसने नहीं देते। प्राइस परफेक्ट कंपटीशन में सबका प्राइस यूनिफॉर्म या सेम होता है, ओलिगोपोली में फिक्स होता है। फिक्स होने का मतलब है कम ज्यादा होता है, एक रुपए दो रुपए। परफेक्ट कंपटीशन में सभी लोगों को गुड्स का परफेक्ट नॉलेज है, ओलिगोपोली एक इम्परफेक्ट कंपटीशन है, यहाँ लोगों को गुड्स का इम्परफेक्ट नॉलेज है। आप हैंड रेस करो, आपको लेक्चर समझ आया, चैप्टर समझ आया कि नहीं आया? अब मेरी बातों को थोड़ा सा ध्यान से भैया सुन लेना। CBSE ने क्या डिलीट कर दिया है, और बुक से खोल के इसको पढ़ने की कोशिश मत करना, परेशान हो जाओगे। केवल इसी नोट्स को पढ़ना, ग्रुप में डाल दे रहा हूं मैं इसको। CBSE ने मोनोपोली को डिलीट कर दिया, CBSE ने मोनोपोलिस्टिक को डिलीट कर दिया है, CBSE ने इनके फीचर्स, इनके ग्राफ्स डिलीट कर दिए हैं। तो क्योंकि ये डिलीटेड पोर्शन है तो बिल्कुल स्टंट ना मारे और पढ़ने की कोशिश ना करें। आप सिर्फ क्या पढ़ें, परफेक्ट कंपटीशन को पढ़ें और ओलिगोपोली को मेरे को एकदम अच्छे से करके दें। आपका फॉर्म ऑफ मार्केट चैप्टर इतना ही है, आपका फॉर्म ऑफ मार्केट चैप्टर इतना ही है CLASS 11th में, और यही पढ़ो आप, ठीक है। अभी अब आपको एक यूनिट मेरे को करवाना बाकी है, फिर आपका सिलेबस इकोनॉमिक्स का खत्म हो जा रहा है। प्रोडक्शन, कॉस्ट, रेवेन्यू। तो अगली तीन क्लास, कल 9 तारीख को प्रोडक्शन होगा, 10 को कॉस्ट होगा और 11 को रेवेन्यू होगा। 3 दिन का ये यूनिट है, तो बिल्कुल क्लास अटेंड करें, मेरे दिए नोट्स से पढ़ें और परफेक्ट हो जाएं। 3 दिन में आपका ये यूनिट खत्म हो रहा है। आपका स्टैटिस्टिक फाइनल एग्जाम बेटा मार्च में है, आपके रिजल्ट भी मार्च में आएगा, अप्रैल से चालू हो जा रहा है नया सेशन। ऑनलाइन की ऑफलाइन ये ईशान सर आपको बता देंगे, ठीक है। <coughs> ये आप करो। आज लगभग सभी लोगों ने, मैक्सिमम लोगों ने अच्छी बात है क्लास अटेंड करी है। इसका नोट्स भेज रहा हूं भैया, मेरे को पढ़ के दे देना, बस ये कर दो आप, ठीक है। That's it for today, ये आप करो।
कब बताएँगे ये ईशान सर को मैं बोल देता हूँ, आपको एक बार क्लैरिटी दे दें। क्या मैनेजमेंट का डिस्कशन मैं आपको बता रहा हूँ, अभी यही हुआ है, मार्च में आपका एग्ज़ाम हो रहा है। मार्च का एग्ज़ाम भी ऑनलाइन की ऑफलाइन अभी ये फाइनली डिसाइड नहीं है, बस ये मान लो कि मार्च में एग्ज़ाम है बस, और रिज़ल्ट भी मार्च में आ जाएगा। अप्रैल से आपका CLASS 12 चालू हो जा रहा है। ध्यान रखो बात को मेरे, ये आप करो काफ़ी आपके लिए।